हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों ने काफ़ी देर से वेट कर रहे थे आर्ट एंड कल्चर का सेकंड लेक्चर आएगा। तो आर्ट एंड कल्चर का पहले लेक्चर में हम लोगों ने बात करी थी, हम लोगों ने डिस्कस करा था इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लेके जो हम कवर करेंगे, जो आप लोगों का JKSSB पूछ सकता है। ये टॉपिक बहुत ज़्यादा वास्ट है, इसीलिए हम इसको डिवाइड करेंगे। इसके 10 से 15 लेक्चर्स आपको मिलेंगे, तो आप लोग आराम से पढ़ते रहिएगा। हम लोगों ने शॉर्टलिस्ट की थी चीज़ें क्या क्या हम पढ़ेंगे, तो एक उसमें थी पेंटिंग्स, डांस जितनी है, डांस फॉर्म्स है, यूनेस्को की हेरिटेज साइट है। उसके बाद हम लोग करेंगे जितना हम लोगों का लिटरेचर आता है यहाँ पे, हैंडीक्राफ्ट का जो भी हम लोगों का चीज़ें जे एंड के की फेमस है वो करेंगे, लैंग्वेजेस, ये सब चीज़ें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे ताकि जो भी कोई क्वेश्चन JKSSB पूछ सकता है वो हम लोग कवर करें। बेसिकली ये टॉपिक आप लोगों के हर एक एग्ज़ाम में है और आप लोग मान के चल सकते हैं इस इस पर्टिकुलर टॉपिक से आपको 2 से 3 क्वेश्चंस मिलेंगे। तो हम इसी एक्सपेक्ट में कोशिश करेंगे ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं और एग्जाम में अगर क्वेश्चंस आए तो आप लोग इसको कर सकें। तो आज हम करेंगे Indian Painting. जो भी लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे, वीडियो लेक्चर्स मिलते रहे। असिस्टेंट रजिस्ट्रार की क्लासेस आप लोगों की बहुत जल्द शुरू हो जाएगी। कल मैं यहाँ पे सिलेबस डिस्कशन लेके आऊँगा, फिर आप लोगों को उसकी क्लासेस भी मिलना शुरू हो जाएंगी। तो ये आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं जो लोग भी कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते। तो सबसे पहली चीज़ हम लोगों को समझना पड़ेगा, मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। अब पेंटिंग्स की अगर हम बात करें, पेंटिंग्स क्या थी, पेंटिंग्स किस तरीके से आई, किस तरीके से पेंटिंग्स को ढूंढा गया। तो सबसे पहली चीज़, पेंटिंग्स का सबसे पहला एविडेंस अगर हम माने तो जो मिला था वो कहाँ मिला था, वो मिला था भीमबेटका में। अब ये भीमबेटका जगह आपको पता होनी चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला एमसीक्यू जो आप लोगों के सामने बनता है वो यही है कि सबसे पहला एविडेंस पेंटिंग का कहाँ मिला। आप लोगों ने देखा होगा इस तरीके से एक रॉक पेंटिंग, रॉक पे पेंटिंग्स बनाई हुई है जिसमें लोगों का दिखाया हुआ है काम करते हुए या फिर डांस करते हुए, ये अलग अलग चीज़ें हैं, आपको बस याद रखना है। भीमबेटका में सबसे पहला एविडेंस Indian Paintings का मिला था और ये मिला कब था, ये तकरीबन तकरीबन 3500 बीसी पे जाके मिला था। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा, तकरीबन 10,000 साल पहले अगर एक मैं आपको राउंड फिगर बोलूँ तब पहला एविडेंस मिला था। इसके बाद जो प्री हिस्टोरिक पेंटिंग्स होती है जो कि आप लोगों की रॉक पे बनाई जाती है, उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें कहा जाता है पेट्रोग्लिफ्स। तो ये आप लोगों को 2 पॉइंट याद रखने हैं। आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरीके से बन के आएंगे वो भी मैं इस वीडियो के लास्ट में 5 एमसीक्यूज लेके आया हूँ जो इसी टॉपिक से होंगे, आप लोगों को स्ट्राइक करेंगे एग्जाम में। तो पहला एविडेंस कहाँ पे मिला था रॉक, ये पेंटिंग्स का, वो रॉक पे बनाई गई थी। भीमबेटका एक जगह है, केव है, आ, केव है यहाँ पे मध्य प्रदेश में, वहाँ पे आज की डेट में भी आपको वो देखने को मिल जाएंगी।
फीचर्स क्या थे? बोल्ड लाइंस थी और कलर जो यूज़ किया गया था, ये वर्ड आप लोगों को ध्यान रखना है, ऑक्र कलर का यूज़ किया गया था। ये कलर और कुछ नहीं होता, बेसिकली ये होता है आपका गेरुआ कलर, या फिर जिस कलर से मैंने ये लिखा है यही कलर आप मान के इसको चल सकते हैं। इस कलर से बेसिकली इस कलर का ज़्यादातर यूज़ होता था पेंटिंग्स में। इसके अलावा येलो और ब्लैक लाइंस काफ़ी बोल्ड लाइन से बनाई जाती थी चीज़ें। भीमबेटका केव पेंटिंग्स को डिस्कवर किसने किया था? तो 1957 में वी एस वाकणकर जी ने इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था। तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ जाते हैं। अगर हम हिस्ट्री की बात करें, जो अगर हिस्ट्री पेंटिंग्स की हिस्ट्री पे कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं तो वो आपके सामने पहला होगा इस फॉर्म में। सबसे पहला कि सबसे पहला एविडेंस कहाँ से मिला था? तो वो मिला था जो रॉक पे पेंटिंग्स की गई थी, वो की गई थी, वो मिला था हमें भीमबेटका में। किसने डिस्कवर किया था? वी एस वाकणकर जी ने किया था 1957 में। तो ये आपका ये भी पूछा जा सकता है कि ज़्यादातर जो कलर यूज़ करते थे वो कौन सा था? तो वो था आपका घेरुआ कलर। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे इंडियन पेंटिंग्स को बेसिकली दो कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है। एक आप लोगों की आ जाती है Murals और एक आ जाती है आपकी मिनिएचर। अब ये Murals क्या है और मिनिएचर क्या है, जैसे कि आप लोगों को ये वर्ड बता दूं, ये एक लैटिन वर्ड है। अगर इसका मतलब देखा जाए तो लैटिन में इसका मतलब होता है वॉल, पहली चीज़। अब क्या है यहाँ पे चीज़ें आपको थोड़ा समझना है। ऐसा नहीं है कि पेंटिंग्स जो आज की डेट में हम लोग करते हैं कैनवास पे करते हैं या फिर आज हम एक जो अपने ड्राइंग पैड पे करते हैं वही पेंटिंग्स होती हैं। पेंटिंग्स पहले ज़माने में जो होती थी वो काफ़ी बड़ी स्केल पे की जाती थी। Large works executed in form of painting on the walls of large sculptures structures. अब ये क्या था, आप लोगों का, आप लोगों ने अगर कभी देखा होगा, अगर आप कभी साउथ में ट्रैवल करे हैं तो आप लोगों ने देखा होगा वहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो काफ़ी फेमस भी हैं। अगर मैं अजंता केव और एलोरा केव की बात करूँ, ये दोनों अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ जाती हैं। इसके अलावा जो Murals अलग अलग कैटेगराइज है वो भी हम यहाँ पे करेंगे। बेसिकली जो इनका थीम होता था वो तीन रिलीजन पे बेस्ड होता था, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म और हिंदुइज्म। सबका नहीं होता था, लेकिन मेजरली जो थीम था एक इन पेंटिंग्स का वो आप लोगों का इन्हीं तीन रिलीजन्स पे था। कई जगह पे आपको जटाका स्टोरीज देखने को मिलती थी। जटाका स्टोरीज कुछ नहीं होता था, वो बुद्धिस्ट लाइफ जो इन्फ्लुएंस करती थी उनके ऊपर चीज़ें आती थी। इसके अलावा रामायण महाभारत के ऊपर आपको पेंटिंग्स दिख जाएंगी। तो ये इस तरीके से जो कि काफ़ी लार्ज स्केल में पूरी पूरी दीवार में पूरी पूरी केव यानी कि गुफा में पेंटिंग बनी हुई आपको दिखेंगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा साइज़ में बनाई जाती थी। पहली चीज़ जो आपको समझनी है Murals के बारे में। और दूसरी आ जाती है मिनिएचर, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में पूरा कवर करेंगे। इसी में एक आप लोगों की जो इंपॉर्टेंट आ जाती है, जो हमारे यहाँ पे जम्मू कश्मीर में एक जगह है बसोली पेंटिंग, बसोली, वहाँ पे की बसोली पेंटिंग्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आ जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में सब कवर करेंगे।
अब यहाँ पे जो चीज़ है आती है, यहाँ पे क्या होता है, मिनिएचर में काफ़ी डिटेल्ड और स्मॉल पेंटिंग्स होती हैं। ये आप लोगों की कपड़े पे बन जाती थी, ग्लास पे बना लेंगे, पाम लीफ पे बना लेंगे, पेपर पे बना लेंगे। तो इस तरीके से आप लोगों की मिनिएचर और मुराल्स को डिवाइड किया गया है। अब यहाँ पे जो चीज़ें हैं, मुराल्स किस तरीके से आती हैं, इससे पहले हम लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आप लोगों को मैंने दो केव्स बताई हैं अभी, उनकी पेंटिंग्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आती है। पहली चीज़ आप लोगों से डायरेक्ट ये पूछ लिया जाता है कई बार एग्जाम में, एलोरा केव कहाँ पे है, एलोरा केव या अजंता केव कहाँ पे है, तो ये आप लोगों को याद रखना है कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। ये अब आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन आएंगे। अजंता केव कहाँ पे है, एलोरा केव कहाँ पे है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ये दोनों महाराष्ट्र में है। भीमबेटका कहाँ पे है, भीमबेटका आपकी मध्य प्रदेश में है। अजंता में टोटल कितनी है, उनतीस गुफाएं हैं। उसके अलावा फोर्थ सेंचुरी एडी में ये जो चीज़ें थी यहाँ पे डिस्क्राइब की गई थी। Murals और फ्रेस्को पेंटिंग्स को बनाया गया था यहाँ पे, वेट प्लास्टर्स के रूप में इसको बनाया जाता था। अब यहाँ पे जो थीम थी बेसिकली वो क्या थी, Jataka stories having Buddhist influence. तो यही चीज़ मैंने आपको बताया, बुद्धिस्ट की, बुद्धा की लाइफ के ऊपर ही ज़्यादातर पेंटिंग्स बनाई गई थी। वही आप यहाँ पे मेन जो थीम था वो यही था। मेन चीज़ यहाँ पे क्या दिखाई जाती थी अजंता पेंटिंग्स में, इमोशंस को दिखाया जाता था हैंड जेस्चर्स के थ्रू, ह्यूमन वैल्यूज़ को, स्टाइल्स को, कॉस्ट्यूम्स को, ऑर्नामेंट्स को, ये सब चीज़ें दिखाई जाती थी। तो ये आप लोगों का ओल्डेस्ट सर्वाइविंग मुराल है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, जो अजंता पेंटिंग्स है वो। तो ये आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसके अलावा जो दूसरा आता है वो आती है आपकी एलोरा पेंटिंग्स। एलोरा पेंटिंग्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? तो यहाँ पे पहली चीज़ जो मैंने आपको बताया, इन्फ्लुएंस हुआ है तीन रिलीजन्स का आपको देखने को मिलेगा, हिंदुइज्म, जैनिज्म और बुद्धिज्म का थीम, जैसे रामायणा, महाभारत, शिवा एज नटराजन, इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा। पांच केव्स में मिलती हैं ये बेसिकली। तो ये आप लोगों को इससे ज़्यादा नहीं याद रखना, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है आर्ट एंड कल्चर, इसमें सब टॉपिक्स बहुत हैं, सब टॉपिक्स के अंदर टॉपिक्स बहुत हैं, डिटेल बहुत ज़्यादा हो जाएगी, याद करना एंड में मुश्किल आता है। तो हम वही चीज़ें करेंगे जिसपे ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस बनते हैं एग्जाम में क्वेश्चन बनने के। अगर जो हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं इसी से ही कोशिश कोशिश ये रहेगी आपको क्वेश्चन दिखे। जब ये पेंटिंग खत्म हो जाएगा मैं एक एमसीक्यूज़ की सीरीज़ अलग से लेके आऊँगा, जिसमें सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेके आऊँगा। आप लोगों को ये आइडिया हो जाएगा कि अगर पेपर में JKSSB आप लोगों से पेंटिंग का क्वेश्चन पूछता है तो आप लोग उसका आंसर हंड्रेड एंड टेन परसेंट करके आएंगे। अगर इनकेस बहुत डिफिकल्ट जाता है तो उसका आंसर बहुत कम लोग होंगे जो करके आएंगे, ये भी मैं गारंटी आपको दे देता हूँ। अब थोड़ा सा आप लोगों को, अब ये तो था मैंने समझाने के लिए अपने हैंड रिटन नोट्स लेके आए। अब आपको दोनों नोट्स हैंड रिटन और ये जो आपको पीडीएफ मिलता है ये दोनों एक साथ मिलेगा, ताकि आप समझ सकें चीज़ों को।
अब अभी तक जो मैंने आपको चीज़ें सिखाई समझाई वो यहीं पे यही है। Indian paintings has a very long tradition and and history in Indian art. तो मैंने आपको बताया भीमबेटका की पेंटिंग से ये सब कुछ स्टार्ट होता है। वहाँ की पेंटिंग्स से लेके आज की डेट जो आपके मॉडर्न पेंटिंग्स हैं यहाँ तक आप लोगों का ये पूरा एक सफ़र है। इसमें बहुत बहुत तरह की पेंटिंग्स आएंगी। मुगल्स आए थे, मुगल्स ने बहुत प्रमोट किया, राजस्थान के जो लोग थे उन्होंने लाए, जो साउथ के थे वो मुराल्स की मुराल ज़्यादा उसमें प्रेफर करते थे या बनाए हुए हैं वहाँ पे। तो ये सब डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वर्ड जो यूज़ हुए तभी मैंने आपको पहले समझा दिया। Petroglyphs are found in like Bhimbetka, some of them found from before 5500 BC. तो आप देख सकते हैं बिफोर क्राइस्ट बीसी से भी 5500 ईयर्स पहले। Indian Buddhist literature is replete with examples of text with describe palaces of the army. तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको मैंने समझाई, ये सारा वही है जो आपको पहली स्लाइड में मैंने समझाया। ये उन लोगों के लिए जो थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में चीज़ों को पढ़ेंगे, आप लोगों को समझ आ जाएगी। दो से तीन बार अगर आप रीड करेंगे आपको खुद समझ आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि नया टॉपिक है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है, कितने जेनर्स में Indian Painting को डिवाइड किया गया है, तो वो दो में किया गया है, क्लासीफाई Murals एंड miniature. मैंने आप लोगों को बताया, एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ज़रूरी नहीं है वो इन डिटेल जाएंगे। Murals के बारे में मैंने आपको बताया, लार्ज वर्क्स जो एग्जीक्यूट करते हैं वॉल पे या सॉलिड स्ट्रक्चर पे, जैसे कि आप लोगों ने अजंता केव्स, कैलाशनाथ टेम्पल्स में देखा है। Miniature पेंटिंग्स क्या है, यहाँ पे miniature paintings are executed on a very small scale. पूरी दीवार के कंपैरिजन में तो ये बहुत ज़्यादा स्मॉल स्केल पे होती हैं, जिसमें आपकी बुक्स आ जाती हैं, ग्लासेस आ जाते हैं, पेपर आ जाता है, क्लॉथ, इस पे बनाया गया है। The Palas of Bengal were the pioneers in miniature painting in India. The art of miniature painting reached its glory during Mughal period. मैंने आपको लोगों को अभी बताया, मुगल पीरियड में जो आप लोगों की miniature पेंटिंग थी उसका पूरा जो एक आ, हम बात करें अगर डेफिनेशन है वो ही बदल के रख दी। काफ़ी ज़्यादा पेंटिंग्स आए, काफ़ी ज़्यादा आर्टिस्ट आए, वो सब हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही करेंगे, जिससे आप लोगों को ज़्यादा रिवाइज करने में भी मुश्किल ना हो और एग्जाम में आपका एमसीक्यूज भी बने। तो जेनर अगर अब आपसे पूछा जाए, पहली चीज़ जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ी है, पहला एविडेंस कहाँ मिला, वो मिला था हमें भीमबेटका में। किसके द्वारा मिला था आप लोग लिख के बताएं, अभी मैंने बोला है कब मिला था। दूसरी चीज़ हम लोगों ने क्या पढ़ी, Indian पेंटिंग्स के जेनर कितने हैं, बेसिकली डिवाइड किस में होती है, Murals में होती है और आपकी होती है मिनिएचर्स में। मुराल आज हम ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे, एग्जाम में ओरिएंटेड चीज़ें ही यहाँ पे करेंगे, लेकिन इस पीडीएफ में सब चीज़ें वो होंगी जो आप लोगों को, अगर कल आप लोग केएस का एग्जाम देते हैं प्रीलिम्स, तो आपको वहाँ ये इसमें मटेरियल सफिशिएंट होगा। लेकिन कोशिश हम लोग ये करेंगे कि पढ़ेंगे उतना जो आपके JKSSB में हेल्प करे। तो आप पहली चीज़ Murals होते क्या हैं, यहाँ पे अब आपको चीज़ें समझनी है।
आप थोड़ा और डेप्थ में चलते हैं। ये अभी तक जो मैं आपको बता रहा हूँ ये है आपके मुराल पेंटिंग्स, काफ़ी बड़े स्केल में ये बनाई जाती हैं। अब यहाँ से जो चीज़ें आपको समझनी है, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, पहली चीज़ यहाँ पे क्या है, पहली चीज़ मैंने आपको बताया कौन से वर्ड से ड्राइव होता है, लेटिन वर्ड से डिराइव होता है ये चीज़। Mural paintings is inherently different from all other forms of pictorial art in that it is origin, organically connected with architecture. अब यहाँ पे देखिए एक चीज़, मुराल पेंटिंग ऐसी नहीं है जो हम लोग पेपर पे बनाते हैं। मान लीजिए अगर मैं एक छोटे पेपर पे बनाता हूँ, वो कितने डायमेंशनल होगी, वो टू डी डायमेंशन में होगी, दो डायमेंशंस में होगी। लेकिन मुराल पेंटिंग्स एक आपकी ऐसी पेंटिंग्स हैं जो कि, जो आप मान लीजिए बड़ी बड़ी मूर्तियाँ हैं अगर कि आपकी किसी केव में, उस पर भी पेंटिंग हुई है, उसे भी मुराल कंसीडर किया जाता है। तो मुराल पेंटिंग्स टेक्निकली आपकी कौन सी पेंटिंग कंसीडर की जाती है, थ्री डी पेंटिंग इन्हें माना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि ये पूरा कनेक्ट करता है स्कल्पचर्स और आपके आर्किटेक्चर के साथ। जो कलर यूज़ होता है, जो डिज़ाइन यूज़ होता है, जो थीम यूज़ होती है, वो आप लोगों ने जितनी भी अभी देखेंगे, अभी जो हम आगे इन डिटेल पढ़ेंगे, वो हर जगह चेंज हुई है। यहाँ पे आप लोगों को पेट्रियाटिक थीम दिख जाएगी, रिलीजियस थीम दिख जाएगी, और भी बहुत तरीके की थीम्स इसमें देखने को मिलती है। लेकिन एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन नहीं आएगा। एग्जाम में क्वेश्चन ये बनता है अब यहाँ पे कि जो आपकी मुराल पेंटिंग्स हैं वो कितने डायमेंशन में बनाई जाती हैं या कितने डायमेंशन में बनी हुई पाई गई हैं। तो ये आपके लिए पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये थ्री डी में कंसीडर की जाती हैं पेंटिंग्स। इसके अलावा अब जो हम यहाँ पे पॉइंट पढ़ेंगे, हिस्ट्री क्या है मुराल पेंटिंग्स की। मुराल पेंटिंग्स जो हैं वो आप लोगों को अब जब हम लोग रजिस्ट्रार में एक चीज़, अब आप यहाँ पे आप लोगों को जो हिस्ट्री नहीं पढ़ी जिन लोगों ने, जब आप लोगों की रजिस्ट्रार की क्लास शुरू होगी वहाँ पे एक बार आप लेक्चर देखना, उसके बाद ये लेक्चर वापस सुनना, आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। क्योंकि अब जो पहली चीज़ है ये आपकी एंशिएंट से शुरू हुई, मेडिवल तक चली और आपके मॉडर्न तक ये चल रही हैं। सेकेंड सेंचुरी बीसी से लेके eight to tenth century AD तक बीस लोकेशन ऐसी हैं इंडिया में जिसमें मुराल्स को पाया गया है, मुराल पेंटिंग मिली है, जिसके अंदर आपकी अजंता केव, बाग, सीता नसवल, अरमामाली केव जो तमिलनाडु में है, रावण छाया, रॉक शेल्टर, और ये जो है यहाँ पे एलोरा केव्स। तो ये आप लोगों की मेजर साइट्स हैं जहाँ पे आप लोगों की मुराल पेंटिंग्स मिली हैं। Murals from this period depict mainly religious theme of Buddhist, Jain and Hindu religion. यही जो चीज़ है मैंने आपको स्टार्टिंग की स्लाइड्स में बताया, मुराल्स में बेसिकली तीन रिलीजन्स को काफ़ी जो उनके ऊपर ही बेसिकली बनाया गया था। थीम जो थी वो इन्हीं तीन से थी। कौन से थे? वो था आपका बुद्धिज़्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म। अब एग्जाम में क्वेश्चन क्या बन के आ सकता है कि इनमें से कौन सा ऐसा रिलीजन नहीं है जिसपे मुराल पेंटिंग्स बनाई हो। यहाँ पे आपको साथ में कोई एक रिलीजन दे दिया जाए तो आपको यहाँ से पूछा जा सकता है इन तीनों के साथ। तो आपको ये याद रखना है, मेजर थीम जो थी वो रिलीजियस ही थी, बीच में एक दो जगह थी, जैसे हम केरला का पढ़ेंगे जब मुराल्स, तब वहाँ पे रिलीजियस थीम नहीं थी, बट जो मेन थीम थी वो बुद्धिस्ट, जैन और हिंदू रिलीजन्स के ऊपर ही बनाई गई थी। जो लोकेशंस पे पेंटिंग मिली है वहाँ पे ये चीज़ें देखने को मिली हैं। इसके अलावा जो मुराल्स बाद में आए अजंता केव के बाद, very very few sites with painting have survived which provide valuable evidences to reconstruct the tradition of paintings. It may also be noted that the sculpture too were plastered and painted. तो यही चीज़, ये पॉइंट जो आपको मैंने अभी यहाँ पे आप लोगों ने देखा, जो स्कल्पचर्स थे आपके, जो आर्किटेक्चर्स थे, ये भी पाया गया कि उन्हें भी पेंट किया गया है, प्लास्टर और पेंट किया गया है, जिसकी वजह से हम क्या कहते हैं मुराल आपके कितने डायमेंशन में है, तो वो आ जाता है आपका three D. Three D paintings भी मुराल को कहा जाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है यहाँ पे। अब I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर हो, तभी मैंने हैंड रिटन नोट्स में पहले चीज़ें क्लियर करने की कोशिश कर दी। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। अब ये जो पॉइंट है पल्लवा, पांडवा और चोला किंग्स के दौरान जो मुराल पेंटिंग्स आई, तो ये बेसिकली थ्योरेटिकल पार्ट है, इतना डीप JKSSB नहीं जाएगा। फिर भी हम लोग आपको ये सारा एक ही साथ प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि जो भी लोग जेकेपीएससी के एग्जाम देंगे कल को, जिसमें आपका रजिस्ट्रार भी आता है, आप लोगों का केएस भी आता है, उसमें आप लोगों को ये कहीं ना कहीं हेल्प करेगा। JKSSB में हो सकता है आपको ये क्वेश्चन ना पूछा जाए। तो ये पूरा आपको हिस्ट्री का पहले एक रिकॉल लेना होगा, जो हम अभी हाल ही में दो तीन दिन में शुरू कर देंगे। उसके बाद आपको काफ़ी आसानी से समझ आ जाएगा जब आपको सर समझा देंगे चीज़ों को। तो मैं आपको यहाँ पे एक ओवरव्यू देता हूँ, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे वो लिख दूंगा आप लोग, ताकि वो चीज़ें पढ़ लें। पालवा किंग्स ने क्या किया था, हु सक्सीडेड चालुक्य किंग्स, तो चालुक्यास को पालवा ने हराया था कहाँ पे, साउथ इंडिया में। Were also patterns of art, तो यहाँ पे उन लोगों ने भी आर्ट को प्रमोट किया। साउथ में जितने भी लोगों ने राज किया, जितनी भी आप लोगों के सामने ये चीज़ें आएंगी, फिर वो पालवा हो, पांडवा हो, छोला हो, चोला हो या विजयनगर हो या केरला वाली हम मुराल जब देखेंगे, सबने आर्ट को प्रमोट किया, लेकिन अपने अपने तरीके से। अब यहाँ पे क्या था, जो राजा आए महेंद्रा वर्मा वन, उन्होंने क्या किया, सेवन सेंचुरी में यहाँ पे रूल किया और रिस्पॉन्सिबल थे काफ़ी ज़्यादा, उन्होंने बिल्डिंग टेम्पल्स बनाए एट पनामलई। अब ये आपको वर्ड्स याद नहीं करने हैं, मैं आपको सारी चीज़ें बताते रहूँगा, जो चीज़ें आपको याद रखनी है, जो आपको बुलेट पॉइंट्स में लिखनी है।
मन, मंदानकापट्टू एंड कांचीपुरम। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने चौलक्यास को हराया उसके बाद इन्होंने काफ़ी सारा आर्ट को प्रमोट किया, काफ़ी टेम्पल्स बनाए। जो जो टेम्पल्स आप लोगों ने देखे वही टेम्पल्स आप लोगों के Murals की फॉर्म में भी यहाँ पे आए। जिस जिस तरीके से पेंटिंग्स हुई, आपको बस ये याद रखना है जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो आपकी आती है paintings at the Kanchipuram temple were patronised by the Pallava king Rajasimha. सिर्फ और सिर्फ आपको सिर्फ ये याद रखना है। एग्जाम में अगर क्वेश्चन बहुत बहुत डिफिकल्ट JKSSB ने पूछा तो ये यही हो सकता है जो कांचीपुरम टेम्पल में आप लोगों के दो तरीके से बन सकता है। कांचीपुरम टेम्पल में जो आप लोगों के पेंटिंग्स मिली हैं वो किस किंग के द्वारा बनाई बनाई गई हैं या फिर किस राजा के, किस राज्य के राजा के द्वारा बनाई गई हैं। तो वो पाल्लवा के किंग थे बेसिकली, क्या नाम था? राजसिम्हा। बस आपको इसमें यही याद रखना है, इससे ज़्यादा याद नहीं रखना आपको, इससे ज़्यादा Murals में इनकी थीम को याद नहीं रखना है, बहुत वास्ट हो जाएगा नहीं तो। इसके अलावा जब आपके पांड्या पावर में आए, जब उन्होंने उन्हें हराया, तब इन्होंने क्या किया, वापस से बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे। अब क्या होता है यहाँ पे स्मार्ट स्टडी आप लोगों को करनी है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को क्या करनी है, जब मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा दो से तीन बार आपको रीड करना है इसको, तो आपको एग्जाम में ये चीज़ें स्ट्राइक करेंगी। इतना डीप, इतना ज़्यादा डिटेल में जे के JKSSB नहीं जाएगा, क्योंकि आपके तीस मार्क्स की एक सेक्शन में एक सब पार्ट है आर्ट एंड कल्चर, या फिर अगर हम बात करें कल्चर एंड हेरिटेज, तो यहाँ पे आप लोगों का नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं कि वो जे एंड के का ही पूछेगा, तो जो बसोली होगा। लेकिन अब ऐसा नहीं है कि हम लोग इतना ब्लाइंड गेस करके ही चल जाए आगे, तो आपको चीज़ें समझानी ज़रूरी है, आपको एक बैकग्राउंड समझाना ज़रूरी है, जो चीज़ें आपको एग्जाम में पूछी जा सकती हैं वो समझाना ज़रूरी है। तो यहाँ पे क्या हुआ था, वापस से जो ट्रेडिशन था आपका पांड्यास के दौरान भी टेम्पल्स बनाने का, उसके बाद उनमें पेंटिंग्स करवाने का, वो चलता रहा चोला किंग्स के दौरान भी। नाइन्थ टू थर्टीन सेंचुरी, ये जब हिस्ट्री में आप करोगे तब आपको पता चलेगा नाइन्थ टू थर्टीन सेंचुरी किसने राज किया, चोलास ने किया था, उससे पहले किसने किया था, पांड्यास ने किया था, उससे पहले किसने किया था। तो ये सारी चीज़ें आपको हिस्ट्री पढ़ने के बाद थोड़ी आसानी से समझ आएंगी। तो आपको ये लेक्चर उसके बाद ये पीडीएफ देखना है। तो यहाँ पे क्या था, जो चीज़ें एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको याद रखना है चोला पेंटिंग्स के दौरान, बेसिकली क्या हुआ था, two layers of paint were found when they were discovered. The upper layer was painted during the Nayak period. Nayak period अभी हम पढ़ेंगे सिक्सटीन सेंचुरी में। तो यहाँ पे जो बेसिकली इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको बस एक सिस्टमेटिक वे में याद रखना है इन तीनों के बारे में, इनके रीजन के बारे में कि कौन कब आया था, और यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो बस आपको यही याद रखना है, चोलास किंग के द्वारा, पालवास और पांडवास के द्वारा। अब नेक्स्ट बात करते हैं, ये थी पेंटिंग्स।
जो आपके उस दौरान मिली। विजयनगर मुराल की बात करेंगे, उनके बाद जो आया, जैसे जैसे एक पूरा सिस्टमेटिक वे में आपको पढ़ना है, पालवास के बाद पांड्याज आए, पांड्याज के बाद आपके चोलास आए, चोलास के बाद जो चोला डायनेस्टी खत्म हुई कब, थर्टीन सेंचुरी में, उसके बाद आई विजयनगर डायनेस्टी। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कैप्चर किया और बहुत सारा जो अगर हम बात करें हम्पी से लेके त्रिची तक जितनी भी आप लोगों की चीज़ें थी, काफ़ी पेंटिंग्स वहाँ पे भी पाई गई हैं। The paintings of at Thiruparankundram near Trichy done in the fourteen century represent the early phase of Vijayanagar style. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या आता है, इंपॉर्टेंट आपसे ये वही क्वेश्चन इसी फॉर्म में पूछा जाएगा, लेकिन ये तब अगर एग्जाम में आएगा, ये मोस्ट डिफिकल्ट अगर आपका पेपर सेट करता है JKSSB तो आपसे ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, जो आपकी जगह है तिरुपराकुनरम, वहाँ पे जो पेंटिंग्स पाई गई वो किस डायनेस्टी के द्वारा बनाई गई थी या किस डायनेस्टी के दौरान पाई गई थी। तो ये अब आपका इस लेवल पे जा सकता है। और यहाँ पे जो मेन चीज़ें थी, जो थीम थी वो थी रामायण और महाभारत। विजयनगर मुराल्स की जो मेन थीम थी पेंटिंग्स की वो थी आपकी ये। मेन जो आपको क्वेश्चन है जो लास्ट में एमसीक्यूज बताऊंगा किस तरीके से आपके JKSSB में आ सकते हैं। सेम इसी की तरह नायका मुराल जो भी हम लोगों ने वर्ड पढ़ा, नायका पेंटिंग्स कब आई, सेवनटीन सेंचुरी से लेके आप लोगों की एटीन सेंचुरी तक आपके यहाँ पे नायका पेंटिंग्स आई। कहाँ पे, सेम जगह पे, तिरुवोर, श्रीरंगम और Thiruparankundram. In Thiruparankundram paintings are found of two different periods, 14 and 17th century. यहाँ पे सेम 14th century में आपको किसकी दिखी थी पेंटिंग्स, 14th century में आपको देखने को मिली थी विजयनगरा के द्वारा मुराल्स दिखे थे। उसके बाद आपको नायका मुराल्स दिखे थे 17th century में। यहाँ पे जो पेंटिंग्स थी जो पहले थी वो किसके नाम पे थी, वर्धमान महावीरा। अब यहाँ पे आप लोगों को तीन चीजें मैंने बताई कि तीन रिलीजन्स पे बेसिकली ज़्यादा फोकस किया गया था जो पेंटिंग्स बनाई गई थी। बुद्धिज़्म के बारे में इंपॉर्टेंस आपको ये है किसके कौन सी पेंटिंग्स कहाँ पे है वो पेंटिंग्स जहाँ पे देखने को मिला बुद्धिज़्म के बारे में। अजंता केव्स की जो पेंटिंग्स है वहाँ पे आपको ये देखने को ज़्यादा मिला। उसके बाद दूसरी चीज़ अगर आपसे पूछी जाए जो जैनिज़्म के बारे में कि जैनिज़्म की पेंटिंग्स ज़्यादातर कहाँ देखने को मिली, तो ये जो थी आपकी ये आपको देखने को मिली कहाँ पे, नायका मुराल्स के under. Nayaka mural paintings depicted episode from Mahabharata and Ramayana and also scenes from Krishna Leela. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये थी आपकी नायका मुराल्स, इसमें भी रामायण, महाभारत और कृष्ण लीला को ज़्यादा किया गया।
जो बाद में आई थी, जो पहले थी उन लोगों ने क्या दिखाया, उन लोगों ने महावीर के बारे में दिखाया था। तो ये दो तरीके से डिवाइडेड है। नायिका मुराल्स में आपको जो याद रखना है, नायिका मुराल्स में आप लोगों में जो है दो तरीके की पेंटिंग्स दिखती हैं। पहली पेंटिंग जो आपकी फोर्टीन सेंचुरी की थी, जिसमें आप लोगों को वर्धमान महावीरा के बारे में बताया गया था, और जो दूसरी थी उसमें आपको रामायण, महाभारत और कृष्ण लीला के बारे में बताया गया। इसके बाद आपकी लास्ट आ जाती है केरला मुराल्स। केरला मुराल्स बाकी सबसे अलग क्यों थी, अब ये आपको चीज़ याद रखनी है। आप लोग ये पेंटिंग देख सकते हैं, बाकी पेंटिंग से काफ़ी अलग है क्योंकि यहाँ पे आपको एक अलग कलर भी देखने को मिल रहा है। The painters evolved a language taking cues from contemporary tradition like Kathakali, Kalam is it to using vibrant and luminous colors representing figures in three dimensionality. अब मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड जो मेरे स्टार्टिंग के दो पेज है यहाँ पे, वो इस पूरे लेक्चर को सम अप करते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों को। यहाँ पे क्या देखने को मिला, पहली चीज़ थ्री डी, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरी चीज़ क्या देखने को मिली, जो पेंटर्स ने क्या किया था, इसमें काफ़ी सारे चीज़ें दिखाने की कोशिश की। पहले वाले मैंने आपको बताया क्या करते थे, तीन रिलीजन्स पे फोकस करके उन्हीं को बना रहे थे। यहाँ पे क्या था, ये थीम थोड़ी सी हटी, यहाँ पे आप लोगों को कथाकली, कथाकली देखने को मिल रहा है। अब ये कथाकली जब हम इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म करेंगे तब भी आपको मैं बताऊंगा क्या क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो यहाँ पे जो चीज़ थी, जो ज़्यादातर पेंटिंग्स देखने को मिली, walls of shrine and cloister, walls of temples and some inside palaces. अब यहाँ पे thematically two paintings of Kerala stands apart. अब यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना, आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी पेंटिंग्स या किस मोराल्स में जो थीम थी वो बाकी सबसे अलग थी। अभी तक हम लोगों ने जो चीज़ें पढ़ी, जो हम लोगों ने चीज़ें देखी, जितने भी मोराल्स हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किए, सब लोग ज़्यादातर क्या कर रहे थे, टेम्पल्स में चीज़ें बन रही थी आप लोगों की, कहीं पे महाभारत, कहीं पे रामायण, कहीं पे आपको जैनिज़्म, कहीं पे बुद्धिज़्म देखने को मिला। विजयनगर में भी आपको सेम देखने को मिला, कर्नाटका में भी सेम देखने को मिला। बट वहीं केरला मुराल्स में क्या चीज़ें थी, इनकी जो थीम थी वो काफ़ी अलग थी बाकी सब एपिसोड से फ्रॉम हिंदू मैथोलॉजी। जो आप लोगों ने अभी तक देखा, जो most of the narration are based on those episode from Hindu mythology which were popular in Kerala. The artist seem to have derived sources from oral traditions and local versions of Ramayana and Mahabharata and for painted narrations. अब यहाँ पे क्या था, ऐसा नहीं था, बनाई ये भी पेंटिंग्स जो थी वो आप लोगों की मंदिरों में ही थी, लेकिन यहाँ पे जो थीम थी वो कहीं हद तक हटके थी बाकी सब चीज़ों से। कथकली वगैरह का आपको देखने को मिला, लेकिन मेजर पार्ट आप लोगों का सेम ही था, बट थीम ओवरऑल बाकी सबसे थोड़ी सी अलग थी। अब ये तो आया आपका एक ओवरऑल व्यू। इसके बाद आपकी बादामी पेंटिंग्स, ये आप लोगों को बस इतना याद रखना है, बादामी पेंटिंग्स आपकी कहाँ पे थी, कर्नाटका में। It was capital of Western Chalukyan dynasty. The Chalukyan king Mangalesha patronized the excavations of the Badami caves. अब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन यही पूछा जाएगा आपकी बदामी केव्स कहाँ पे है, तो आपको बस इतना याद रखना है कि बदामी केव्स आपकी कहाँ पे है, कर्नाटका में, क्योंकि वहाँ की बदामी पेंटिंग्स काफ़ी फेमस है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आप लोगों के लिए सिर्फ इतनी ही याद रखनी है, इतना ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं, जो चीज़ें मैंने आपको बोली जब मैं क्विक रिवीजन कराऊंगा आपको याद हो जाएगी। अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे एमसीक्यू से कि पेपर में क्वेश्चन आपको किस तरीके का दिखेगा। मैंने वो भी यहाँ पे बनाने की कोशिश की है। Word mural derived from which language, पहला क्वेश्चन यहाँ पे यही है। मैंने आप लोगों को अभी बताया लेक्चर की स्टार्टिंग में मुराल किस वर्ड से डिराइव किया गया है, तो ये लैटिन वर्ड से डिराइव किया गया है। मुराल का मतलब होता है वॉल। मैंने आपको समझाया मुराल क्या है। बहुत बड़ी बड़ी पेंटिंग्स आप लोगों ने अभी तक देखी, बनाई गई बेसिकली तीन जो थी, इसकी जो थीम्स थी वो तीन रिलीजन पे बेस्ड थी। कौन से ऐसी मुराल थी जिसकी जो थीम थी वो तीन रिलीजन से हटके थी, तो वो आपको देखने को मिला केरला मुराल्स में। तीन रिलीजन कौन कौन से आ गए, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और आपका आ गया जैनिज्म। पहली चीज। इसके बाद हम लोगों ने क्या चीज देखी, यहाँ पे हम लोगों ने चीजें देखी जो आपके मुराल्स थे फेमस किस कहाँ कहाँ पे हम लोगों ने देखा। एक तो आ गया आपका अजंता केव्स, एक आ गई आपकी एलोरा केव्स, या फिर आप इसको अजंता पेंटिंग या एलोरा पेंटिंग भी कह सकते हैं। कहाँ पे है ये दोनों जगह? ये दोनों जगह है आपकी महाराष्ट्र में। कहाँ पे मिला था हमें एविडेंस पहली पेंटिंग्स का इंडिया की, वर्ड का भी ध्यान देना, इंडिया की पहली कहाँ पे मिला था, वो मिला था हमें भीमबेटका में। अब ये भीमबेटका कहाँ पे है जगह, तो ये है आपकी मध्य प्रदेश में। तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हुई आई होप। कौन सा कलर था जिसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया गया था आपका, अगर हम बात करें यहाँ पे अजंता के पेंटिंग की ही या फिर पहले की अगर हम बात करें तो कलर था आपका ऑक्रे, जिसको हम लोग गेरुआ भी कहते हैं अपनी नॉर्मल लैंग्वेज में। तो ये यहाँ तक आई होप आपको चीज़ें क्लियर होंगी। इस तरीके का ही क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। पूरे राजे महाराजों का नाम अगर जो हमने पढ़ा अगर वो पूछा जाएगा तो बहुत रेयर केसेस होंगे, हार्डली 0.5% बच्चे ही उसका आंसर करके आएंगे और इतना डिटेल में JKSSB जाएगा भी नहीं। अब बात करते हैं दूसरे पे, which of the following is current correct definition of mural paintings. अब यहाँ पे आप लोग खुद देखें, अब चीजें पढ़ें, any piece of art work painted और अप्लाइड डायरेक्टली ऑन कैनवास, पहली चीज। अब ये चीज अगर मैं आपको ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन डाल दूं, आप लोगों से पूछूं, आपको मुश्किल होगी आंसर करने के लिए, लेकिन अब आपको चीजें समझ आ चुकी हैं, आप लोग इसका आंसर कर सकेंगे। मुराल पेंटिंग पे हमने पहली चीज देखी क्या कि ये कैनवास पे आपकी नहीं बनाई जाती थी। ये कहाँ बनाई जाती थी? ये बनाई जाती थी वॉल पे, सीलिंग पे, इस इस तरीके पे बनाई जाती थी, केव्स में बनाई जाती थी। तो पहला ऑप्शन तो आपका क्या हो गया, गलत। ये आपकी किसकी कैटेगरी आ गई, ये आ गई आपकी मिनिएचर की।
दूसरा point, any piece of art work painted और applied directly on wall, ceiling और एनी अदर परमानेंट सर्विस सरफेस। अब आप लोग इस पॉइंट को पढ़ें और आप लोग खुद इसका आंसर कर पाएंगे कि इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी ही है। बाकी पॉइंट देख लेते हैं। Any piece of art work painted और applied directly on a cloth नहीं। Any piece of art work painted applied directly on human body नहीं। तो आंसर आपका क्या हो गया, option number B. I hope आप लोगों को चीजें समझ आने की कोशिश होंगी। ये टॉपिक ऐसे नहीं है जो जैसे हमने ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन उठाया, चीज़ें आप लोगों को थोड़ी सी यहाँ पे लगेंगी कि हाँ आउट ऑफ द ट्रैक जा रही हैं, मुश्किल है, नहीं समझ आ रही आप लोगों को, लेकिन मैं पूरी कोशिश ये कर रहा हूँ कि इतनी बेसिक तरीके से चीज़ें समझाऊं ताकि आप लोगों को सब समझ आ जाए और एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उसका आंसर कर लें। एग्जाम में क्वेश्चंस का लेवल यही रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा अगर क्वेश्चन आपके पेंटिंग्स में पूछे गए तो। इसके अलावा बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोगों के सामने यहाँ पे है। अब यहाँ पे अगर एग्जाम में क्वेश्चन मान लीजिए इस तरीके से पूछा जाता है, आप लोगों ने अगर जो हमारा ये लेक्चर है इसी ही सुना है सिर्फ, कौन सी एग्जाम्पल है यहाँ पे केव पेंटिंग्स की। अब यहाँ पे आप लोगों को मैंने पहले भी पंचायत के दौरान भी या जेके बैंक के दौरान भी एक चीज़ सिखाई थी, वो थी आप लोगों की ऑप्शनल अप्रोच, कि अगर आप लोगों को ऑप्शन से आंसर मार्क करना पड़े, आप लोगों ने टॉपिक को पढ़ा है लेकिन उसका आपको पूरा नहीं पता, जैसे मान लीजिए हम लोगों ने इसके बारे में नहीं पढ़ा, तो फिर भी आप लोग आंसर कर सकते हैं। कैसे? अगर आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर देते हैं हंड्रेड परसेंट उस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके जरूर आया करें। अब केव पेंटिंग अजंता केव्स अभी तक हम लोग पढ़ रहे हैं, यानी कि ऑप्शन ए तो आपका सही है। बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, पहला ऑप्शन देखेंगे इसको मार्क कर देंगे, दूसरा देखेंगे बोलेंगे हमें पता नहीं है तो छोड़ो। बदामी केव के बारे में हम लोगों ने अभी पढ़ा, बदामी पेंटिंग्स हम लोगों ने पढ़ा, कर्नाटका में है, तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि ये दो तो हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हमें दिख रहा है, तो आंसर हो गया डी। बेशक हमने बी पढ़ा भी है या नहीं पढ़ा, आप लोगों को इस तरीके से भी आंसर्स को अप्रोच करना है, अब चीज़ों को सीखना है। एग्जाम में ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ आप पढ़ के गए हो आपको वही एज इट इज़ दिखती है तो आप आंसर करो, आपको थोड़ा सा अपना दिमाग खोल के बैठना है एग्जाम देने के समय और ऑप्शनल अप्रोच से भी चीज़ों को टारगेट करना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट, और इस तरीके के क्वेश्चंस अगर आप लोगों ने टॉपिक नहीं पढ़ा है तो आपको प्रॉब्लम होगी। Mural painting is dash dimensional form of art work. अब अगर मान लो आप लोगों ने पढ़ा ही नहीं है आप मुराल पेंटिंग्स क्या है या मुराल पेंटिंग्स होती किस तरीके से है, तो आप लोग देखेंगे कि अच्छा यार पेंटिंग है, पेंटिंग तो हम एक पेज या कहीं पे बनाते हैं तो ये तो टू डी होगी, आप लोग आंसर मार्क करेंगे अगर आपने नहीं पढ़ा तो, और ये आपका गलत हो जाएगा। मैंने आप लोगों को अभी बताया मुराल पेंटिंग्स में क्या होता था, जो आप लोगों का आर्किटेक्चर था या जो आप लोगों के स्कल्पचर्स थे उन्हें क्या किया जाता था, प्लास्टर किया जाता था, फिर पेंट किया जाता था, तो वो भी आप लोगों की मुराल पेंटिंग्स में ही कंसिडर होती हैं। इसीलिए आपकी मुराल पेंटिंग्स जो है वो थ्री डायमेंशनल कंसीडर की जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में भी पूछा जाने के चांसेस इन क्वेश्चंस के बन जाते हैं, तो ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन था। लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम बात करते हैं, अब ये क्वेश्चन के ऊपर अगर मैं आऊँ, आप लोगों ने मान लीजिए सारा नहीं पढ़ा है, सारी डिटेल में नहीं पढ़ी, लेकिन मैंने आपको एक ओवरव्यू सब चीज़ों का दे दिया है, पीडीएफ में आपको सब मिल जाएगा, आप दो बार रीड करेंगे आपको पूरा मुराल पेंटिंग्स याद हो जाएगा। Which of the following cave painting is focus on the life of Buddhas and Jatakas? Buddhas और जटाकास की लाइफ पे किस, कौन सी पेंटिंग्स ऐसी हैं जिन्होंने फोकस किया है? अब ये जटाकास कुछ नहीं होता, ये बेसिकली स्टोरीज ही होती है बुद्धिज्म की जो इन्फ्लुएंस करती हैं। तो कौन सी केव थी? अब यहाँ पे अगर आप लोगों ने पढ़ा है, मैंने आपको केरला मुराल्स में अभी एक चीज़ बताई कि यहाँ पे जो एक ट्रेडिशन था या फिर जो एक ट्रेडिशन को ब्रेक करते हुए यहाँ पे जो चीज़ें देखने को मिली वो इस थीम के अलग मिलती थी। जो तीन रिलीजन्स को बनाया जाता था ज़्यादातर, जहाँ पे आपको महाभारत, रामायण दिखेगी, महावीर के बारे में दिखेगा, बुद्धिज़्म के बारे में दिखेगा। केरला में थोड़ा सा अलग था, वैसा नहीं था, मैक्सिमम पार्ट उठाया गया था लेकिन एज इट इज सारा नहीं था। तो यहाँ से तो आपको पता चल गया भाई इसका आंसर केरला नहीं हो सकता। बाघ मुराल्स की अगर मैं बात करूं, हमने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया, तो यहाँ पे इसका क्या मतलब कि आप लोग इसका आंसर नहीं करेंगे। मैंने आपको बताया ऑप्शनल अप्रोच को आप लोगों को सीखना है। अजंता केव्स के बारे में हम लोगों ने क्या पढ़ा, अजंता मुराल्स के बारे में हम लोगों ने क्या पढ़ा, यहाँ पे हम लोगों ने चीज़ें देखी थी जो मैक्सिमम चीज़ें यहाँ पे थी। जटाका स्टोरीज जो मैक्सिमम पेंटिंग्स हमें देखने को मिला, Jataka stories having Buddhist influence, तो ये बनाई गई थी वहां पे। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number C. I hope आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया। मैं एक बार क्विक ओवरव्यू, जो एक क्विक रिवीजन होती है वो यहीं पे आप लोगों को अभी के अभी करवा दूंगा, ताकि जितनी भी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी हैं वो आप लोगों को याद हो। इसके साथ आपको आपका 50% पेंटिंग का टॉपिक खत्म हो गया है। ऐसा नहीं है कि हमारा पेंटिंग खत्म हो चुका है। कल आपको मिनिएचर पे जब मैं करवाऊंगा वहां पे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे जिसमें आप लोगों का हो सकता है JKSSB क्वेश्चन पूछे। तो पहली चीज़ हम लोगों ने पढ़ी क्विक रिवीजन में, अगर अब मैं बात करूंगा आप लोग साथ साथ में रिकॉल करते रहना। अर्लीस्ट एविडेंस कहाँ पे मिला था मुराल पेंटिंग्स का? मुराल पेंटिंग्स का नहीं, सभी किसी भी पेंटिंग्स का इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सबसे पहला एविडेंस कहाँ पे मिला था? तो वो हमें मिला था भीम बेटका में। कहाँ पे है ये? ये है आपकी मध्य प्रदेश। जगह को भी आपको याद रखना है। प्री हिस्टोरिक पेंटिंग जो होती थी हमारी, जो रॉक पे बेसिकली बनाई जाती थी, उन्हें क्या कहते थे हम लोग? उन्हें हम लोग कहते थे पेट्रोग्लिफ्स। अब यहाँ पे जो मेन कलर का यूज किया जाता था, मैं कलर बार बार इसी से ही लिखूंगा ताकि आपको याद रहे। ऑक्र कलर का यूज होता था मेनली जो यूज होता था कलर। इसके बाद अलावा बोल्ड लाइंस में बनाई जाती थी, जिसमें आप लोगों को जैसे मान लो ये पेंटिंग है, यहाँ पे ऑक्र कलर का यूज हुआ है, बीच में आप लोग देखेंगे कि इस तरीके से आप लोगों की बनाई होती थी पहले के ज़माने में पेंटिंग्स, जिसमें आप लोगों की काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई जाती थी, ऑर्नामेंट्स वगैरह सब। तो ये आपकी थी। किसने फाइंड किया था, ये डिस्कवर किसने किया था? तो नाइनटीन सेवेंटी, अ, 1957 में ये किया गया था वी एस वकानकर के द्वारा। इसके अलावा हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा इंडियन पेंटिंग्स के बारे में। इंडियन पेंटिंग्स जो आपकी हैं वो बेसिकली कैटेगराइज कितनी फॉर्म में की गई है, दो कैटेगराइज में इन्हें क्लासीफाई किया गया है कैटेगरीज में। एक तो आ गई आपकी मुराल जिसको आज हमने डिस्कस किया। इसके बाद आपकी आ जाती है एक मिनिएचर। मिनिएचर के बारे में आप लोगों को मैं बताऊंगा सारा डिटेल में, मुगल पीरियड के दौरान कैसा आया, राजपूत के दौरान, राजपूत जो राजस्थान में है ज़्यादातर वहाँ कैसा आया, हिमाचल और जम्मू में किस तरीके से ये चीज़ें आई, बसोली के बसोली पेंटिंग्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैं आपको डिस्कस करूंगा सारा। अब मुराल्स क्या होती है, मुराल्स वो होती हैं जो हमारी वॉल पेंटिंग्स हो गई, सीलिंग पे बनाई जाए, या फिर जो बड़े बड़े स्कल्पचर्स को पेंट किया जाए, प्लास्टर किया जाए, उसे कैटेगराइज किया गया मुराल पेंटिंग्स के द्वारा। वर्ड कहाँ से आया है, लैटिन वर्ड है ये। मिनिएचर की अगर हम बात करें, मिनिएचर क्या है यहाँ पे, तो ये वेरी डिटेल्ड। अब जो बड़ी बड़ी पेंटिंग्स थी वो इतनी डिटेल्ड पेंटिंग्स नहीं थी, लेकिन जो आपकी मिनिएचर थी वो काफ़ी डिटेल्ड पेंटिंग थी। दूसरी चीज़, बनाई कहाँ जाती थी, इसको बनाया जाता था मान लीजिए आप लोग कपड़े पे बना देंगे, ग्लास पे बना देंगे, या फिर हम लोग अगर बात करें पाम लीफ पे बना देंगे, तो इस तरीके से इसको कैटेगराइज किया गया था। अब अगर हम बात करें यहाँ पे मुराल पेंटिंग्स जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आप जिस पे क्वेश्चंस डायरेक्ट बनते हैं, अजंता और एलोरा पेंटिंग्स। अजंता पेंटिंग्स और एलोरा पेंटिंग्स दोनों हैं कहाँ पे, तो ये दोनों महाराष्ट्र में हैं। पहली चीज़ याद रखिएगा, अजंता की टोटल केव्स कितनी है ये पूछा जा सकता है, उनतीस केव हैं टोटल। इसके अलावा जो अजंता की पेंटिंग्स थी वो किस थीम पे बेस्ड थी, तो वो थी जताका स्टोरीज बेस्ड ऑन, या फिर आप सिर्फ बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस पे याद रखें, आपको याद रहेगा चीज़ों का। इसके बाद अगर हम बात करें एलोरा पेंटिंग्स की, तो वो क्या करती थी, वो तीनों रिलीजन्स को इन्फ्लुएंस करती थी, जिसमें आपका बुद्धिज़्म, हिंदुज़्म और जैनिज़्म आ जाता था। थीम क्या थी, रामायण, महाभारत। यहाँ पे ही शिवा की भी वो मिली है पेंटिंग जिसमें वो नटराज के रूप में है, ये भी याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कई बार एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आ, तो इसके अलावा जो चीज़ें थी हम लोगों ने क्या पढ़ा यहाँ पे मुराल्स के बारे में हमने ये पढ़ा। उसके बाद मुराल किस किस तरीके से यहाँ पे पेंटिंग्स आई, किस तरीके से हुआ, पहले आप लोगों का आया। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको एक सिस्टम वे में बताऊंगा ताकि आपको याद हो जाएगा। पालवास, पांडवास, चोलास, इसके बाद आपका आ जाएगा विजयनगर, और फिर आ गया आपका नायका, और लास्ट में आया केरला। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हम सिर्फ वही डिस्कस करेंगे। तो पहला पॉइंट पालवास के रिलेटेड क्या था, पालवास ने किसको हराया था, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, चालुक्यास को हराया था साउदर्न इंडिया में। तो जो पहली चीज़ आप लोगों को मैंने यहाँ पे बताई थी, कौन से राजा थे इनके जिन्होंने सबसे ज़्यादा इस चीज़ को प्रेफर किया था जिस जो बनाई गई है मंदिर के अंदर। आ, तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं आप लोगों को समझनी है, इस एक साइकिल में चीज़ें चली हैं। उसके बाद पांड्याज आए, सबने मेन पेंटिंग्स बनाई। इंपॉर्टेंट ये नहीं है, अगर इन पे क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछेगा वो अपने आप ही बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। आपको पीडीएफ में सब मिलेगा, आप लर्न एक बार इसको कर लीजिएगा, रीड करिएगा दो से तीन बार। विजयनगर में क्या था, विजयनगर ने चोला डायनेस्टी को हराया। उसके बाद इन लोगों ने क्या किया, यहाँ पे हमें दो तरीके की चीज़ें देखने को मिली, फोर्टीन सेंचुरी और सेवनटीन सेंचुरी, दो तरीके की Murals दिखे। एक में क्या था यहाँ पे, एक में हम लोगों को देखने को मिला था हिस्टोरिक एपिसोड्स किसके, रामायण एंड महाभारत। और एक में हमें क्या देखने को मिला था, एक में हमें देखने को मिला था महावीर, जो जैनिज्म की अगर मैं बात करूं तो उनके बारे में देखने को मिला था। नायिका में भी, सॉरी नायिका में हमें देखने को मिला था ये चीज़। एक सेकेंड में आपको थोड़ा सा क्लियर करके दिखा देता हूँ सारा। नायिका में हमें क्या देखने को मिला था, नायिका Murals में हमें देखने को मिला था दो तरीके से, जिसमें एक था आपके महावीर के ऊपर और एक था आपका रामायण। और उस पर केरला Murals काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि ये जो थे ये बाकी सब थीम से थोड़े से अलग थे। तो ये था बेसिकली एक पूरा हमारा ओवरव्यू। I hope आप लोगों ने चीज़ें समझी होंगी। जो एमसीक्यूज़ यहाँ पे आपको मैंने बताए हैं इसी तरीके से ही एमसीक्यूज़ आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। किसी को अगर कोई भी डाउट है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। मैं आपको कल जो लेक्चर आएगा Miniature का उसमें पाँच से दस मिनट निकाल के पहले आप लोगों को वो चीज़ समझा दूंगा। तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे, टाइम टू टाइम आप लोगों को मिलता रहे। और कल ही मैं कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए एक लेक्चर लेके आऊँ जिसमें होगा सिलेबस डिस्कशन हमारे असिस्टेंट रजिस्ट्रार के पोस्ट की, और फिर मैं आप लोगों को बता दूंगा किस तरीके से हम लोग चीज़ें करेंगे। अभी हमारे पास टाइम है, हमें सही तरीके से उसको यूटिलाइज करना है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल। थर्टीएथ जून को आप लोगों का मॉक टेस्ट जो फोर्थ होगा वो होगा कहाँ पे, ओलीबोर्ड की ऐप पे, तो आप लोग वो दे दीजिएगा। अब हम एक स्केड्यूल और बना रहे हैं जिसमें आपका वीकली टेस्ट रखेंगे, जैसे जो बच्चे जेएसए के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनका फर्स्ट वीक में, उसके बाद जो एसआई के लिए कर रहे हैं उनका सेकंड वीक में, असिस्टेंट रजिस्ट्रार का अगले महीने से ही शुरू करेंगे यानी कि जुलाई से, और जो एफए का कर रहे हैं उनके लिए। तो ये चार तरीके से हम लोग अब टेस्ट को करेंगे। जूनियर असिस्टेंट और एसआई आपका चलता रहेगा इस तरीके से, ताकि आप लोग रिवाइज करते रहें चीज़ों को। हमारे एंड से चीज़ें जो चल रही हैं आप लोगों को मिलती रहेंगी। I hope आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। आज के लिए इतने रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys, bye bye, take care, all the best. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको अपडेट मिलते रहे।